नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra deep channel पे। साथियों, यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal भर्ती परीक्षा का जो DV चल रहा है, तो आ, कल जो DV हुआ था उसके बारे में बात करेंगे। साथियों, आज DV नहीं है तो अब DV स्टार्ट होगा 20 तारीख से। तो कल दोनों शिफ्टों में कितने लोगों ने, छात्र छात्राओं ने DV छोड़ा। देखो, एक चीज़ मैं आपको स्पष्ट कर दूं, DV अब ज़्यादा लोग करा रहे हैं पहले की अपेक्षा। पहले DV थोड़ा सा अच्छा खासा DV स्किप हो रहा था, लेकिन अब जो DV हो रहा है अब ज़्यादा लोग DV करा रहे हैं। आपको मालूम होना चाहिए इस चीज़ के बारे में। और आप DV दे रहे हो तो इस चीज़ का एनालिसिस भी कर रहे होगे और चीज़ को महसूस भी कर रहे होगे कि पहले की अपेक्षा अब DV लोग ज़्यादा करा रहे हैं, ज़्यादा मतलब प्रेफरेंस दे रहे हैं DV को। तो कल की दोनों शिफ्टों का DV की बात करी जाए तो वही 80 से लेकर सौ के बीच में मान सकते हो, और एवरेज मानोगे तो नब्बे लोगों ने DV स्किप किया था। ठीक है, इस प्रकार से जान सकते हो कि लगभग टोटल जो दोनों शिफ्टों में मिला के DV स्किप रहा है वो नब्बे के समथिंग में रहा है। और आपको साथियों मालूम होना चाहिए कि आपका जो रिजल्ट है सबसे पहले लगा हुआ है, यूपी ट्रिपल एस सी सबसे पहले इसी रिजल्ट पर काम करने वाला है और यही रिजल्ट सबसे पहले आपका जारी होगा। ठीक है, और उससे पहले जो और बाकी रिजल्ट है वो जारी होंगे नहीं, ये मान लीजिए आप। जब तक ये रिजल्ट जारी नहीं होगा तब तक कोई रिजल्ट जारी नहीं होगा। हाँ, छोटी मोटी भर्ती का रिजल्ट है सौ दो सौ पाँच सौ की, वो उसका हो जाएगा, अदरवाइज़ बड़ा रिजल्ट जारी नहीं होगा। जैसे आपका एक रिजल्ट है vdo का, तो vdo का रिजल्ट इसी के चक्कर में पेंडिंग में पड़ गया, अदरवाइज vdo का रिजल्ट आ जाता। एक रिजल्ट है मुख्य सेविका का, मुख्य सेविका का रिजल्ट भी इसी के चक्कर में पेंडिंग में पड़ जाएगा। ठीक है, अभी तो मुख्य सेविका की रिवाइज आंसर की नहीं आई है, रिवाइज आंसर की आ जाएगी, ज़्यादा समय नहीं लगेगा उसमें। और साथियों अब बात करते हैं आपका फॉरेस्ट गार्ड का। जो फॉरेस्ट गार्ड है तो उसमें फॉरेस्ट गार्ड में आपके कितने जो आ, कब तक इसका मेडिकल की सूचना मिलेगी, तो साथियों आपकी मेडिकल की सूचना इस महीने ही मिल जाएगी। और आपका जो मेडिकल होगा फॉरेस्ट गार्ड का वो होगा आपका दिसंबर के फर्स्ट वीक में। ठीक है, तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपका मेडिकल होगा, और ये हो सकता है सेकंड वीक में भी चला जाए, लेकिन फर्स्ट वीक कंफर्म मान के चलिए फर्स्ट वीक में आपका मेडिकल हो जाएगा। लेकिन फॉरेस्ट गार्ड के मेडिकल की जो सूचना मिलेगी, लेटर मिलेगा, वो इसी नवंबर में लास्ट में मिल जाएगा, क्योंकि बहुत धीमे चल रहा है। अब पहले मतलब बीच में थोड़ा सा तेज़ी देखने को मिली थी, लेकिन अब इसमें तेज़ी देखने को नहीं मिल रही है आयोग में। ठीक है, तो ये तो आप मान के चलो कि आपका जो मेडिकल होगा वो दिसंबर में होगा, अब नवंबर में होने का नहीं है। ठीक है, और बहुत सारे काम रहते हैं यूपी ट्रिपल एस सी पे, ऐसी बात नहीं है कि सबसे बड़ा लोड प्रेशर तो यही है कि नब DV चल रहा है lekhpal का। दूसरा साथियों, जूनियर असिस्टेंट वाले की बात करें साथियों, जो जूनियर असिस्टेंट है बारह सौ बासठ पोस्टों पर, इसके टाइपिंग रिजल्ट कब तक जारी होंगे? तो साथियों ये बात मान के चलो कि जब तक आपका ये तुम्हारा lekhpal का जो रिजल्ट है वो जब तक जारी नहीं होगा तब तक इसका भी DV का रिजल्ट मतलब टाइपिंग का रिजल्ट जारी नहीं होगा। और टाइपिंग वाले में एक चीज़ जान लो साथियों, जितने भी लोग टाइपिंग दे रहे हो तो आप अपनी अच्छी से तैयारी करोगे तो टाइपिंग निकाल लोगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। और मैंने बताया जितने लोगों ने परीक्षा दी है, लगभग बीस इक्कीस हज़ार लोगों ने परीक्षा दी होगी, उसमें से जस्ट आधे, दो में से एक पर्सन आपको इसमें सेलेक्ट होता दिखाई देगा। ठीक है, तो इसमें कोई बड़ी बात है नहीं कि सेलेक्ट ठीक है, तो आपको जो दिखाई देगा इसमें जो सेलेक्ट वाला, वो दो में से एक पर्सन दिखाई देगा, तो ज़्यादा कट ऑफ इसकी नहीं जाएगी। अगर आपके छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन नंबर हैं तो आप तैयारी में लग जाओ, जुट जाओ साथियों। टाइपिंग की तैयारी ऐसे नहीं होती है, आपको मालूम ही है, टाइपिंग थोड़ा टिपिकल पड़ जाती है। पाँच पाँच मिनट की टाइपिंग होगी हिंदी और इंग्लिश की। इंग्लिश में आपको मालूम है तीस वर्ड चाहिए पर मिनट में और हिंदी में चाहिए पच्चीस, और एक्यूरेसी अगर नाइन्टी रखोगे तो पास हो जाओगे आप, ये मान लो। नाइन्टी से कम एक्यूरेसी जाएगी तो आपको समस्या होगी, आपका रिजल्ट तुरंत सम्मुख आ जाता है। और इसमें इतना भी जब वो नहीं है कि रिजल्ट नहीं आएगा, तुरंत आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाता है, तुरंत जैसे टाइपिंग दे के हटोगे तुरंत ही, ठीक है। तो टाइपिंग में रिजल्ट आने के बाद भी समय मिल जाएगा आपको। और बात करें पचपन सौ बारह पोस्टों की, तो पचपन सौ बारह पोस्टों का जो शॉर्ट लिस्टिंग है और I T instructor की शॉर्ट लिस्टिंग है, ये भी दिसंबर में ही देखने को मिलेगी, उससे पहले देखने को नहीं मिलेगी। और अगर जूनियर असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हैं आप तो अभी भी करते रहिए। अगर बारह सौ बासठ पोस्टों में दिया है और पचपन सौ बारह पोस्टों में डाला है तो तैयारी आप करते रहिए। अगर इसमें नहीं होगा तो इसमें तो हो ही जाएगा, अच्छी खासी पोस्ट है। और एक चीज़ और समझ लो कि आपका जो जूनियर असिस्टेंट है वो दो हज़ार तेईस से भी नोटिफिकेशन आएगा, क्योंकि जूनियर असिस्टेंट की बारह तेरह हज़ार अभी जगह खाली हैं, ठीक है साथियों। तो ये चीज़ मान लो कि आपका जो, जो तुम्हारा दोनों से नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन की बात करें तो पीटी दो हज़ार तेईस से भी नोटिफिकेशन आएगा आपका, इसका जूनियर असिस्टेंट का। और इसकी तैयारी कर रहे हो जूनियर असिस्टेंट की पचपन सौ बारह पोस्टों की, तो आप तैयारी करते रहिए, आपको बहुत समय मिलेगा। इसका पेपर मान लो कि जूनियर असिस्टेंट का फरवरी मार्च में होगा और चुनाव अटक गए बीच में तो और आगे चला जाएगा पेपर वो, ठीक है, और चुनाव के बाद ही पेपर होगा, ये समझ लीजिए आप। I T instructor का भी सेम ही यही रोल है। पहले इसका जो तुम्हारी शॉर्ट लिस्टिंग थी बहुत पहले होने वाली थी, जुलाई अगस्त में ही हो जाती शॉर्ट लिस्टिंग, लेकिन उसमें अटक गया। देखो मामला पड़ता रहता है, सीधी बात यह है। जैसे ASO की बात करें साथियों, जो ASO में है क्या मामला है, ASO में ओ लेवल का मामला है, आपको मालूम ही है। अगर जिन्होंने पेपर दिया है तो उनको तो मालूम ही होगा कि इसका जो मामला है ओ लेवल का है, और ओ लेवल के चक्कर में, ठीक है साथियों, तो ओ लेवल का जो मामला है उसके चक्कर में आपका जो रिजल्ट है वो जारी नहीं किया गया है, ठीक है। अब, अब देखो ऐसी बात नहीं है, ओ लेवल के चक्कर में अगर चाहे आयोग चाहे तो बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन मैं कह रहा था शॉर्ट लिस्टिंग की बात करें जूनियर असिस्टेंट की, तो शॉर्ट लिस्टिंग साथियों आपको देखने को मिलेगा अंत में, लास्ट में। इसका शॉर्ट लिस्टिंग अभी नहीं मिलेगा, दिसंबर के लास्ट में। और आपका पेपर हो, बहुत अच्छी बात ये होगी कि अगर फरवरी में हो जाए या उसके मतलब चुनाव से जैसे आचार संहिता लगे उससे पहले हो जाए तो बढ़िया बात है, अन्यथा की स्थिति में चुनाव के बाद भी जा सकता है इसका पेपर, ठीक है। रीजन क्या है, सारी की सारी चीज़ चुनाव पे डिपेंड हो रही है टोटल सारी की सारी चीज़ें। अब देखो mandi का रिजल्ट आने वाला था, लेकिन mandi का रिजल्ट भी अटक गया। mandi का, mandi इंस्पेक्टर का जो रिजल्ट था उसका ये तो फाइनल रिजल्ट ही आना है इसका, तो इसका भी रिजल्ट अटक गया। ASO की बात करें तो ASO साथियों आपका धरना प्रदर्शन लोगों ने किया और कर भी रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा परेशान हर कोई व्यक्ति है। ASO की छात्रों हो, ASO को देखो छात्रों को बहुत ज़्यादा परेशान प्रताड़ित किया जा रहा है, और लेकिन हाँ इस पर काम भी चल रहा है, लेकिन काम चलाते रहेंगे, लेकिन ये रिजल्ट शायद जारी हो जाए पहले और शायद ना हो, दोनों ही चीज़ें हैं। अगर तुम्हारा पूरा कॉन्सेंट्रेट होकर lekhpal के बारे में लगे हुए हैं लोग, तो फिर रिजल्ट जारी नहीं होंगे। इसी प्रकार से कंबाइंड टेक्निकल की बात करें साथियों, तो कंबाइंड टेक्निकल का भी रिजल्ट आपका जारी होगा दिसंबर में ही। मुख्य सेविका की अभी रिवाइज आंसर की आनी है, रिवाइज आंसर की तो आपको देखने को मिल जाएगी नवंबर में ही, लेकिन इसका जो रिजल्ट है DV का वो देखने को मिलेगा दिसंबर या जनवरी में, जनवरी में ही देखने को मिलेगा ज़्यादातर कंडीशन में। vdo का रिजल्ट एक आपने जो प्रोटेस्ट किया सत्रह तारीख को और वो दिखा नहीं, सीधी बात यह है, क्योंकि भाई सीधी बात है, लोग लोगों का दबाव तो बहुत होता है, प्रेशर बहुत होता है, लेकिन लोग उसके अकॉर्डिंग पहुंच नहीं पाते, तो पहुंच नहीं पाए तो वो असर नहीं दिखा इसमें, तो असर नहीं दिखा तो आप ये मान लो कि आपको प्रोटेस्ट एक आध दो बार और करना पड़ेगा और अपना रिजल्ट के बारे में पूछना पड़ेगा, क्योंकि vdo एक अच्छी भर्ती है, बड़ी भर्ती है, तो vdo के बारे में आप ये समझ लो कि आप जब तक आप कुछ करोगे नहीं तब तक रिजल्ट जारी नहीं करेंगे। काम चल रहा है vdo पर, ऐसी बात है, vdo पर भी काम चल रहा है, जूनियर असिस्टेंट पर भी काम चल रहा है, मुख्य सेविका पर भी काम चल रहा है, lekhpal पर भी काम चल रहा है, लेकिन सबसे प्रायोरिटी में इन्होंने रख दिया lekhpal को, तो और भर्ती तो उन्होंने पेंडिंग डाल दी ना, तो ये आपको vdo वालों को देखना पड़ेगा, vdo वालों को जाना पड़ेगा, तभी आपका कुछ होगा। तो vdo वाले एक बार और कोशिश करिए, लोगों से कम्युनिकेशन बनाइए, तब जाइए आयोग। सीधी बात यह है कि दस पाँच लोग पहुंचने से कुछ होता नहीं आयोग में, आप पहुंच जाओगे क्या, कौन सुनेगा आपकी, कोई नहीं सुनता। तो आप लोग कम्युनिकेशन बना के जाइए, वहाँ पे कम्युनिकेट कीजिए एक दूसरे को, लोगों को ग्रुप बनाइए और वहाँ पर तब जाइए, ठीक है। तो आपकी सुनी जाएगी और आपका रिजल्ट, DV का रिजल्ट आपका जारी होना ही चाहिए, दिसंबर में तो होना ही चाहिए आपका, सीधी बात यह है। तो नहीं फिर ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो जाएंगे इसके चक्कर में, ठीक है साथियों। तो मैंने सारी भर्तियों के बारे में बात कर ली, और साथियों वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कर दिया करो, चैनल सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा दो, जिससे मेरे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाएंगे, ठीक है साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।